पांचवा नवरात्र है, कल है नवरात्र का छठा दिन और कल आपको करनी है मां कात्यायनी की पूजा। तो चलिए आपको एडवांस की जानकारी दे देते हैं। आज माँ के छठे स्वरूप मां कात्यायनी देवी की बात होगी। कल इन्हीं का दिन है, आज ही प्रसन्न कर लीजिएगा। आज आपको बताऊंगी वो तरीका जिससे मां कात्यायनी आपको मनचाहा पार्टनर दिलाएंगी। हर कुंवारे और कुंवारी जरूर देखें। अगर आपका बच्चा दूसरे बच्चों से पिछड़ा हुआ है तो बच्चे को जीनियस बनाने वाला तरीका भी बताया जाएगा और नवरात्र में आपके और आपके परिवार की रिस्पेक्ट बढ़ाने वाला तरीका भी जानेंगे। मां कात्यायनी को प्रसन्न करने के लिए आपको आगे बढ़कर पहले एक मंत्र को सुनना होगा और ध्यान से सुनिए। मंत्र है ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी। माँ का छठा स्वरूप है मां कात्यायनी देवी और कल मां कात्यायनी के रूप की पूजा होगी। इस मंत्र को जपने से आपको खास लाभ मिलेगा, इसीलिए मैंने आपको मंत्र सुना दिया। आप कल इसे जरूर जपिएगा। आज मैं आपको कात्यायनी देवी के छठे स्वरूप की पूजा विधि भी बताऊंगी। आप जानिए मां कात्यायनी देवी की पूजा कैसे करनी है। सुबह जल्दी उठकर नहाने के बाद देवी कात्यायनी का ध्यान करना चाहिए। इसके बाद पहले दिन की तरह कलश और उसमें उपस्थित सभी देवी देवताओं की पूजा करें। कलश पूजा के बाद देवी कात्यायनी की पूजा करनी चाहिए। इसे माँ को शहद का भोग लगाना चाहिए। हाथों में फूल लेकर माता का मंत्र चंद्र हसोजज वलकरा शार्दू लवर वाहना कात्यायनी शंभु दधा देवी दानव दधांती बोलते हुए उन्हें फूल चढ़ाएं। मां कात्यायनी के बीज मंत्र की एक माला का जाप भी जरूर करना है। बीज मंत्र है ओम देवी कात्यायनी नमः। मां कात्यायनी की पूजा के बाद ब्रह्मा और विष्णु की पूजा करें। अब ये भी जान लीजिए कि मां कात्यायनी की पूजा करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। देखिए, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होगी। मनचाहा पति मिलता है। लड़कियों की शादी तय होने से आने वाली सारी अड़चनें दूर होती हैं। कुंडली में मंगल दोष या दूसरे दोष दूर होते हैं। भक्तों का आज्ञा चक्र खुलता है, इंट्यूशन डेवलप होती है। मैरिड लाइफ की समस्याएं ठीक हो जाती हैं। सच्चे भक्तों को माँ की उपासना से अच्छा पद और प्रतिष्ठा मिलती है।
अब मैं आपको मां कात्यायनी के दिव्य यंत्र के बारे में बताती हूँ। आपकी स्क्रीन पर मां कात्यायनी का यंत्र आ जाएगा। आपको ये यंत्र कैसे बनाना है और यंत्र से आपको कल कैसे लाभ होगा, पूरी जानकारी एडवांस में ले लीजिए। सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए, धन लाभ के लिए केसर और गुलाब जल से स्याही बना लें। ओम नमो नारायण नमः मंत्र का जाप करते हुए भोजपत्र पर यंत्र बनाएं। अपने पूजा के स्थान पर रखकर हर दिन पूजा करें और इसी मंत्र की एक माला का जाप करें। आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती चली जाएंगी। अगर आपकी शादी का योग नहीं बन रहा है तो कल मां कात्यायनी की पूजा जरूर करें। इसके पीछे की वजह भी जानिए। कृष्ण को पति के रूप में पाने के लिए ब्रज की गोपियों ने मां कात्यायनी की आराधना की थी, इसीलिए मान्यता है कि मां कात्यायनी की पूजा करेंगे तो शादी जल्द होगी। जिनकी भी शादी नहीं हो रही है, सभी कुंवारों और कुंवारियों के लिए कल का दिन बहुत विशेष है। आपको क्या उपाय करना है वो जानिए। लड़की की जल्दी शादी के लिए नंद गोप सूक्त देवी पद का भी जाप किया जा सकता है। शास्त्रों के अनुसार इसका प्रयोग द्वापर युग में कृष्ण को पत्नी के रूप में पाने के लिए किया था, गोपियों ने किया था। कैसे करना है आइए बताती हूँ। इस उपाय को करने के लिए कात्यायनी देवी की एक मूर्ति या तस्वीर लेकर, कल माँ कात्यायनी का दिन है तो कल ही ऐसा करने। देवी जी की आराधना करने के लिए आपको गंध अक्षत लेने हैं, दो फूल लेने हैं, तीन धूप लेने हैं, चार दीपक और मिठाई ले लेनी है। इसके बाद देवी की आराधना करने के लिए आपको मंत्र बता रही हूँ। इसका एक हज़ार एक बार जाप करें। जाप करने के बाद हवन कराएं और कन्याओं को भोजन कराएं। इस उपाय को करने से आपकी लड़की की जल्दी शादी हो जाएगी और उसे इच्छा के अनुसार उसके पसंद का जीवन साथी भी मिलेगा। मंत्र है, बहुत आराम से पढ़ूंगी ताकि आप लोग नोट कर सकें या फिर फोटो खींच सकें। अमुक सुत अमुक देवी कात्यायनी महायोगिन धीरेश्वरी नंद गोप सुत देवी पति में कुरु ते नमः। आप आपकी बेटी की शादी का दूसरा उपाय जानिए। अगर आपकी बेटी का रिश्ता पक्का हो गया है लेकिन उसकी शादी करने में लगातार परेशानी आ रही है तो आप इस समस्या को दूर करें। इसके लिए भी आपको जाप बता रही हूँ। इसका डेली आपको 11 बार 11 दिन तक इस मंत्र का जाप करना है। आराम से पढ़ूंगी ताकि आप लोग नोट कर सकें। ओम कात्यायनी महामाया महायोगिन धीरेश्वरी नंद गोप सुधा देवी में पति में कुरु ते नमः। ओम। इसके अलावा आप इस मंत्र के संपुट से 11 पाठ दुर्गा सप्तशती का आप कर सकते हैं, किसी योग्य विद्वान पुरोहित से करवा भी सकते हैं। इन दोनों उपायों को करने से लड़की की शादी बिना किसी रुकावट के हो जाएगी।
माता सीता के पति भगवान राम जैसा वर चाहती हैं तो माँ गौरी की आराधना करें। माता सीता ने भी की थी। गौरी पूजा करने की विधि है। डेली माँ गौरी की आराधना नॉर्मल पूजा करने, पाठ करने के बाद इस पाठ का जाप 11 बार करें। परेशान ना हो, बड़ा मंत्र है, लेकिन आराम से पढ़ूंगी, आप नोट कर सकेंगे, वीडियो भी बना सकेंगे, आपको पूरा मौका दूंगी। नोट कीजिए। ओम श्री दुर्गाय सर्व विघ्न विनाशिने नमः स्वाहा। सर्व मंगल मांगले सर्व काम प्रदे देवी देही में वांछित नित्यम नमस्ते शंकर प्रिय। दुर्गे शिवे भय माए नारायणी सनातनी जपे में मंगले देही नमस्तुते सर्व मंगले। बेटी की शादी की बात कहीं शुरू नहीं हो रही है तो 70 ग्राम चने की दाल लें, 70 सेंटीमीटर पीले रंग का कपड़ा लें, 7 सिक्के पीले रंग में रंगे हुए, 7 सुपारी पीले रंग में रंगी हुई, 7 गुड़ की डली लें, 7 पीले रंग के फूल लें, 7 हल्दी की गांठ लें, 7 पीले रंग के जनेऊ लें। इन सभी वस्तुओं को एक पीले वस्त्र में बांध लें। अब इस पोटली को आपको गुरुवार के दिन जिस लड़की की शादी नहीं हो रही है उसके नहाने के बाद उसे दें। इस पोटली को आप कहीं ऐसे स्थान पर रख दें, आपके ईश देव का नाम लेकर, और जल्दी विवाह हो जाएगा। इस मनोकामना को अपने मन में रखकर रख दें, लेकिन ऐसी जगह रखें जहां पर किसी की नजर ना पड़े। इस पोटली को 10 दिनों तक उसी जगह पर रहने दें। इस उपाय को करने से जल्दी ही आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। मां कात्यायनी का पसंदीदा रंग नारंगी ऑरेंज होता है, तो आप जानिए ऑरेंज कलर को कैसे इस्तेमाल करके आप मां कात्यायनी की कृपा पा सकते हैं। यंग स्टूडेंट्स की रूम की साउथ की दीवार पर आप ऑरेंज कलर को यूज करें, उन्हें अपने गोल्स अचीव करने में मदद मिलेगी। किचन की साउथ या साउथ ईस्ट दीवार पर हल्का ऑरेंज कलर यूज करके घर में प्रॉस्पेरिटी बढ़ाएं। जो लोग उदास रहते हैं वो अपने कमरे में किसी तरह से ऑरेंज कलर को यूज करें। Orange flower pots, lamp shade, कुछ भी ऑरेंज कलर का, कर्टन्स, पेंटिंग्स इस तरह से यूज करें। माँ कात्यायनी का मनपसंद रंग है ऑरेंज, इसीलिए आप इस दिन अगर ऑरेंज कपड़े पहनकर पूजा करेंगे तो शुभ रहेगा। रात्र के पावन दिन है और मैं आपको माँ के कई दिव्य मंदिरों के दर्शन करा रही हूँ, तो आज कैसे भूल सकती हूँ। आज मैं आपको देवी जी के एक खास मंदिर के दर्शन कराने जा रही हूँ। घर बैठे ही दर्शन कीजिए और लाभ उठाइए। फेसबुक पर रितु कुमार ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। रितु के घर में बहुत चोरी हो रही है, जिसके बचाने के और नुकसान से बचने के वो उपाय जानना चाहती हैं।
घर में चोरी हो रही है तो घर के वेस्ट डायरेक्शन में शनि यंत्र लगाएं, डेली उसकी पूजा करें, धीरे धीरे चोरियां कम होंगी, चोर पकड़े जाएंगे। कल माँ के सातवें स्वरूप माँ कालरात्रि की बात होगी। माँ के स्वरूप को प्रसन्न कर लिया तो सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। कल इस बारे में आराम से डिटेल से बात करेंगे। आप मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिए। जय माता दी। नवरात्र में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इस बारे में आपको मैंने नवरात्र के पहले दिन ही बता दिया था। लेकिन क्या आप नवरात्र से जुड़े शकुन अपशकुन के बारे में जानते हैं? अगर नहीं जानते हैं तो जान लीजिए। हो सकता है कोई अपशकुन शकुन आपके साथ ही हो रहा हो या फिर कोई होने वाला हो। जानते होंगे तो पहले से सावधान हो जाएंगे। अगर कोई सुहागन स्त्री पूरे श्रृंगार के साथ सुबह सुबह दिखाई देती है तो ये शुभ शकुन माना जाता है। नवरात्र के दिन पूरे श्रृंगार की हुई सुहागन को देखकर कहीं जाने से आपके सारे काम बन जाते हैं। नवरात्र में आप सोकर उठें और वैसे ही आपके घर कोई ज़रूरतमंद मांगने आ जाए तो ये समझना चाहिए कि आपने जिसे उधार दिया है वो बिना मांगे ही वापस आ जाएगा। नवरात्र में आप अपनी बेटी के लिए रिश्ता देखने जा रहे हैं और घर से निकलते ही चार कुंवारी लड़कियां आपको बातचीत करते हुए दिख जाएं तो ये शकुन होता है, अच्छा शकुन होता है। अगर आप कहीं जा रहे हैं और बिल्ली आपके सामने कोई खाने वाली वस्तु लेकर आए और म्याऊं बोले तो ये अशुभ होता है। यही क्रिया आपके घर आते समय हो तो शुभ होता है। जाते वक्त बिल्ली बाईं ओर दिखे तो शुभ होता है और दाईं ओर दिखे तो अशुभ होता है। नवरात्र में शाम को अगर आप रिश्ते की बात के लिए जा रहे हो और बंदर दिखाई दे पड़े तो ये शुभ शकुन होता है। नवरात्र के बाद सुबह उठते ही दूध दिख जाए तो ये अच्छा शकुन है, घर की सारी तंगी दूर हो जाएगी। नवरात्र की पूजा करने के बाद आपको कपड़ों पर या नवरात्र में कभी भी अगर थोड़ी सी रुई गिरी दिख जाए या रुई के रेशे दिख जाएं तो ये बहुत बड़ा अच्छा शकुन होता है। आप जिस मनोकामना से पूजा कर रहे हैं वो ज़रूर पूरी होगी। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। मां कात्यायनी रिश्तों में मिठास लाने के लिए भी मानी जाती है, इसलिए मां कात्यायनी को शहद का भोग भी लगता है। माँ को जब भोग लगाएं तो भोग आप अपने हस्बैंड को डेली उस शहद को दें, अपने हाथ से लिख कर आएँ तो और बहुत अच्छा है। ऐसा करने पर आपके रिश्ते में भी मिठास आएगी। आपको नवरात्र में आपका बुध ग्रह मजबूत करना है, ये बहुत ज़रूरी है। कैसे होगा जानिए। चिड़ियों को अनाज खिलाइए, अस्थमा की दवाइयाँ किसी हॉस्पिटल में दान करिए, गले में सिल्वर चेन पहनिए, बंदरों को गुड़ खिलाइए। कल से शुरू करके 43 डेज तक माथे पर केसर का तिलक लगाइए।
नवरात्र चल रहे हैं तो मैंने सोचा क्यों ना अब आपको ऐसे उपाय बताऊं कि आप खूब फले फूलें और आपकी लाइफ में सिर्फ खुशियां ही खुशियां हों। तो चलिए देर किस बात की, आइए जानते हैं। कांच के बर्तन में फल रखकर मेज पर हमेशा रखें। मेन डोर पर तांबे के सिक्के को लाल कलर के कपड़े में बांधकर लगाएं। जेब में संभव हो तो मेन डोर के सामने की तरफ मेन डोर के अंदर एंटर करते समय रंगोली बनाएं। घर में कभी भी खाली हाथ ना लौटे, खास करके थर्सडे को। कुछ ना कुछ फ्रूट, टॉफीज, कुछ ना कुछ लेकर ही जाएं।